हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ मखाने से बनने वाली बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी जिसका नाम है Gud Makhana Balls. ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही यम्मी बनती है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप एक बार इसे बनाएंगे ना तो आप गुड़ पट्टी और वो जो तिल की जो पट्टी होती है वो खाना भूल जाएंगे। बनाना बहुत ही ईजी है, कभी भी आप इसे बना सकते हैं, लेकिन सर्दियों के मौसम में ये बहुत ही अच्छी लगती है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे मखाने। यहाँ पे ये मैंने 100 ग्राम मखाने लिए हैं। अब इन मखानों को हम रोस्ट करेंगे। हमें कढ़ाई में घी या कुछ भी तेल नहीं डालना है, सिर्फ ऐसे ही इसको रोस्ट करना है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखना है और लगातार चलाते हुए हम इसे रोस्ट करेंगे। एक बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, इन्हें रोस्ट करते समय गैस की फ्लेम को हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो क्या है ऊपर से तो ये हल्के से क्रिस्पी हो जाएंगे लेकिन अंदर तक क्रिस्पी नहीं होंगे, बाद में ये सॉफ्ट हो जाएंगे। हम चाहते हैं कि बाद में भी जब आप जब भी आप इसे खाएं तो एकदम क्रिस्पी लगे ये खाने में, उसके लिए अंदर तक इसका क्रिस्पी होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखेंगे और इन्हें रोस्ट करने में कम से कम आपको आठ से दस मिनट लगेंगे। बस इस तरीके से आपको इसे चलाते रहना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखना है। धीरे धीरे आप देखेंगे इसका कलर चेंज होने लगा है और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं अच्छा खासा इसका कलर चेंज हो गया है। एक बार हम चेक कर लेते हैं और काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं ये। ठंडे होने के बाद ये और ही ज़्यादा क्रिस्पी होंगे। तो इस तरीके से दबा के देखेंगे ये इजीली नहीं टूट रहे हैं, मतलब अच्छे से ये हमारे रोस्ट हो गए हैं। इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं अब किसी भी बड़ी सी प्लेट में और उसमें फैला के रख देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। तो यहाँ पे प्लेट में इस तरीके से इसको फैला के हम साइड में रख देंगे। और फिर से सेम कढ़ाई में, ये कढ़ाई गर्म है, इसमें हम डालेंगे मूंगफली के दाने। तो ये कच्ची वाली मूंगफली नहीं है, पक्की मूंगफली है जो नॉर्मली हम खाते हैं। उसको छील लें और उसका जो ऊपर का छिलका है वो हटा दें। अब इसे भी हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, सारी चीज़ें जो हम रोस्ट करेंगे वो लो फ्लेम पे करेंगे। इसे भी इस तरीके से घुमाते हुए हल्का सा गर्म कर लेंगे और जैसे आप देखेंगे मूंगफली अच्छी खासी गर्म हो गई है, इसे भी हम उठा के प्लेट में साइड में रख देंगे। तो ऐसे छू के देख लें, काफ़ी गर्म है। तो इसे भी हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं, किसी भी प्लेट में फैला के साइड में रख देंगे। और फिर से उसी कढ़ाई में हम डालेंगे तिल, वाइट वाले जो तिल होते हैं। यहाँ पे ये मैंने दो बड़े चम्मच लिए हैं। अगर आपको तिल ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़े से तिल ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब तिल को भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और आप देखेंगे जैसे तिल हल्के से गर्म होगा ये चटकना शुरू हो जाएंगे। और जैसे ही ये चटकने लगे तो बस इसे भी हम इसे निकाल के साइड में रख देंगे। ये अच्छे से तिल भुन चुके हैं, हल्का सा कलर इनका भी चेंज हो गया है। और दूसरी साइड जो हमने मूंगफली रखी हुई थी ये अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसे हम जार में डालेंगे और इसको पीसेंगे और दरदरा पीसेंगे, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। मतलब मिक्सी को ऐसा नहीं आप लगातार चलाएं, बस चलाना है बंद करना है, चलाना है बंद करना है। तो इस तरीके का ये दरदरा पाउडर रेडी हो जाएगा मूंगफली का, ऐसा ही हमें चाहिए। तो इसे भी अब हम उठा के साइड में रख देते हैं।
और चलिए फिर से हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में अब हम डालेंगे गुड़। तो यहाँ पे ये मैंने गुड़ लिया है, डेढ़ कप गुड़ है या डेढ़ बड़ा कटोरी आप बोल सकते हैं। तो गुड़ को ना आप इस तरीके से काट के या तोड़ के डालेंगे तो ये बहुत ही जल्दी मेल्ट होगा। अब इसमें हम डाल देंगे चीनी दो बड़े चम्मच। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। ऐसा ना हो कि आप इसमें बहुत ज़्यादा पानी डाल दें। एक बड़ा चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे। बस अब गैस की फ्लेम को यहाँ पे लो टू मीडियम कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे इस गुड़ को हम इसी तरीके से लगातार चलाते हुए पकाएँगे तब तक जब तक ये अच्छे से घुल नहीं जाता। एक बात का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो ये गुड़ जल जाएगा और सारा टेस्ट बिगड़ जाएगा। इसलिए गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखेंगे और लगातार चलाते हुए इस गुड़ को मेल्ट करेंगे। इसे मेल्ट करने में आपको बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी, बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा क्योंकि ये गुड़ हमने तोड़ के और काट के यूज़ किया है। अगर आप साबुत डालेंगे तो उसको मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, यहाँ पे ये मैंने ड्राई जिंजर पाउडर लिया है जिसे सौंठ भी बोलते हैं, और साथ ही में डाल देंगे आधा छोटी चम्मच देसी घी। अगर आपके पास ये ड्राई जिंजर पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पे जो सौंफ पाउडर है वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं, आधा छोटी चम्मच, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे ये सौंठ का यूज़ किया है क्योंकि सर्दियों के मौसम में ये सौंठ थोड़ी सी गर्म होती है और अच्छी भी रहती है सर्दियों के मौसम में। अब यहाँ पे आप देखेंगे सारा जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसे पकाएंगे। अब हमें इसे पकाना कब तक है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें इतना पकाना है जब आप इसे पानी में डाल के चेक करेंगे ना वो इजीली टूट जाना चाहिए। अगर आप इसी में ही मखाने डाल देंगे, थोड़ा सा बस गर्म किया, गुड़ गुड़ को मेल्ट किया और मखाने डाल दिए ना, तो मखाने क्या है वो सॉफ्ट हो जाएंगे। हमें मखानों को भी क्रिस्पी रखना है और गुड़ को भी अच्छे से पका लेना है। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल दो pinch baking soda. Baking soda का यूज़ हम इसलिए कर रहे हैं, आपने देखा होगा कई बार हम घर में जो गुड़ की चिक्की बनाते हैं वो दांतों पे चिपकती है, तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा ये सोडा। इससे क्या है ये आपके दांतों पे चिपकेगा बिल्कुल भी नहीं। बस दो पिंच डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। और सोडा डालने के बाद आप देखेंगे ये गुड़ अच्छा से फ्लफ़ी हो गया है। और पका लेंगे। अब हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए मैंने कटोरी में पानी लिया है, ठंडा पानी लेना है। और अभी आप देखेंगे ये काफ़ी सॉफ्ट है, टूट नहीं रहा है। जैसे आप पानी में डालेंगे आप देखेंगे ये ईजीली टूट रहा है। इतना हमें गुड़ को पकाना है। तो अभी ये नहीं पका है और पका लेते हैं। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है, यहाँ पे मीडियम या हाई बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। फिर से चेक करेंगे, पानी लेंगे ठंडा, इसमें थोड़ा सा डालेंगे, इस कटोरी को कुछ सेकंड के लिए साइड में रख देंगे और फिर से हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए ये हार्ड है और देखिए इजीली टूट रहा है। इस तरीके से हमें इतना इसको पकाना है। ये देख सकते हैं टूट रहा है, इसका मतलब गुड़ अच्छे से पक चुका है। अब गैस की फ्लेम को यहाँ पे बंद कर देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे मखाने। मखाने डालते समय आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल बंद रखना है।
ये सारे मखाने डाल देंगे और इसमें इसको मिक्स कर देंगे। तो गुड़ की क्वांटिटी आप थोड़ी कम या ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपको मखाने के ऊपर ज़्यादा मोटी लेयर चाहिए गुड़ की तो आप गुड़ थोड़ा सा और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। पतली लेयर चाहिए तो गुड़ थोड़ा सा कम यूज़ करें। अब धीरे धीरे हम इसे मिक्स करेंगे, आप देखेंगे ये गुड़ की जो लेयर है इसके ऊपर अच्छे से कोट हो जाएगी। अब इसी दौरान हम इसमें डाल देंगे मूँगफली जो हमने पीसी थी वो, साथ ही में तिल डाल देंगे, इन दोनों को भी मिक्स कर लेंगे। और बहुत ही जल्दी जल्दी हमें इसे मिक्स करना है क्योंकि ये मिक्सचर जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा काफ़ी गाढ़ा होता जाएगा और इसे मिक्स करने में आपको दिक्कत होगी, इसलिए जल्दी जल्दी आपको गरम गरम में ही इसको मिक्स करना है। और जैसे ये सारी चीज़ें आपस में मिल जाएंगी, मतलब इस मखाने के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएंगी, फिर हम इसे किसी भी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो उससे पहले हमें क्या करना है, जिस भी प्लेट में आप इसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसके ऊपर पहले आप थोड़ा सा देसी घी लगा लें। तो बहुत ही थोड़ा सा घी लेना है और इस तरीके से प्लेट के ऊपर हम फैला देंगे और फिर इसके ऊपर हम ये मखाने जो हमने रेडी किए हैं ये फैला देंगे। इसे हमें गरम-गरम में ही करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद क्या है ये आपस में नहीं तो चिपक जाएंगे। तो देखिए मखाने इस तरीके से आपको प्लेट के ऊपर फैला लेने हैं और इस तरीके से रख देंगे साइड में। अभी ये थोड़े से चिपके चिपके आपको लग रहे हैं, लेकिन बाद में जब ये ठंडे हो जाएंगे तो अपने आप ये छूट जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए अच्छे से ठंडे हो गए हैं और आपको ये देखिए इस तरीके से आपस में जो मखाने चिपके हुए हैं इनको आप हटा सकते हैं। ये देखिए, और ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होंगे। चार से पाँच दिन हफ्ते भर तक आप इसे स्टोर करके खा सकते हैं। किसी भी एयर टाइट डिब्बे में आप इसे भर के रख लीजिए और जब भी आपका मीठा खाने का मन करे आप खाएं। ये एकदम क्रिस्पी रहेंगे, सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।